2011 को 3,121 से multiply करें हम palindrome approach का उपयोग करेंगे जिसे हम पिछले session में देख चुके हैं 1, 2, 3, 4, 3, 2, or 1 यदि आपने पिछले session को नहीं देखा है तो कृपया सुनिश्चित करें कि आप उसे देखें इसलिए palindrome के आधार पर हम पहले इस product को दूनते हैं 1 multiplied by 1, 1 होता है फिर हम इस product को इसके साथ add करते हैं 1 multiplied by 1, 1 है और 2 times 1, 2 है 1 plus 2, 3 है तो यह product एक के लिए था और इन दो products का sum 2 था Next, हम इन तीन products को add करते हैं 1 plus 2 plus 0, 3 है और फिर हम 4 products को add करते हैं 3 times 1 plus 1 multiplied by 1 plus 0 multiplied by 2 plus 2 times 1 यह 6 के बराबर है 3 के लिए हम इन तीन products को add करते हैं 3 times 1 plus 1 times 0 plus 2 times 2 हमें 7 मिलता है इसके बाद इन दो products का sum होगा 0 times 3 plus 2 times 1 2 और 2 multiplied by 3 अंटिम product होगा 6 यह कितनी जल्दी था 2011 times 3,121 6,276,331 के बराबर होगा पैलिंद्रोम को मत भूलना 1,2,3,4,3,2 or 1 यह प्राक्टिस के साथ सिंपल हो जाएगा अगले एक की कोशिश करो 1472 times 4,215 2 times 5,10 है 10,0 और एक कैरीड ओवर अब 1 multiplied by 2 plus 7 times 5,37 के बराबर है साथ और 3 कैरीड ओवर अब हमारे पास 3 है 2 times 2 plus 7 times 1 plus 4 times 5 4 plus 7 plus 20,31 फिर इन चार उत्पादों का सम क्या होगा 4 times 2 plus 2 times 7 plus 1 times 4 plus 1 times 5 8 plus 14 plus 4 plus 5,31 फिर से इन तीनों के प्रादक्ट को आगे बढ़ाते हुए हमें 28 plus 8 plus 1 मिलता है 37 केवल 2 और 1 रह गए 4 times 4 plus 2 times 1,16 plus 2,18 के बराबर है और अंतिम एक 1 multiplied by 4,4 है हम लगबग वही है 0,8,4,4,10 0 और एक कैरीड ओवर 1 plus 3 plus 8,12 है 2 और एक कैरीड ओवर 1 plus 1 plus 4,6 है 1,472 multiplied by 4,215 6,204,480 है 3-digit numbers के multiplication के लिए palindrome 1,2,3,2,1 है और 4-digit के लिए 1,2,3,4,3,2,1 है और 5-digit numbers के multiplication के लिए Central No. 5 होगा